नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel निस्वार्थ ज्ञान पर। दोस्तों, हम आपके जीवन में आ रही बाधाओं को दूर करने के लिए Jyotish Shastra के कई प्रभावशाली उपाय लेकर आते रहते हैं। इसलिए अगर आपने चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो जरूर कर ले, जिससे हर वीडियो आप तक पहुंचती रहे। दोस्तों, आज जो उपाय मैं आपको बताने जा रहा हूं उसे ध्यान से सुनना। दोस्तों, हर व्यक्ति चाहता है कि उसके घर में सुख शांति बनी रहे, परिवार के लोग आपस में एक दूसरे से प्यार करते हुए अपना जीवन शांतिपूर्ण तरीके से जिएं। परिवार में सुख शांति रहती है तो व्यक्ति को मानसिक सुकून मिलता है। लेकिन अगर परिवार में झगड़े और क्लेश होते हैं तो घर आने का मन नहीं करता। कभी-कभी तो झगड़े इतने बढ़ जाते हैं कि रिश्ते में दरार आ जाती है, फिर अलगाव के अलावा और कोई रास्ता नजर नहीं आता। अगर आपके घर में भी रोजाना इसी तरह के झगड़े होते हैं और आप भी उन झगड़ों से छुटकारा पाना चाहते हैं तो हमारे द्वारा बताए गए इन आसान से उपायों को अपनाकर देखें। ये आपके घर के माहौल को बेहतर बनाकर जीवन में खुशियां ला सकते हैं। जिन घरों में अक्सर लड़ाई झगड़े होते हैं वहां पर मां लक्ष्मी नहीं ठहरती। इन सब के पीछे ग्रह दोष और वास्तु दोष भी कारण होते हैं। कुछ बेहद आसान उपाय जो आपके लिए लाभप्रद हो सकते हैं। गृह क्लेश के लिए रात में सोने से पहले एक टुकड़ा कपूर का गाय के घी में डुबोकर पीतल के बर्तन में जलाने से घर का क्लेश दूर होता है। या फिर सप्ताह में एक दिन आप घर में कपूर का धुआं भी कर सकते हैं। इससे मन को शांति मिलती है और घर में सकारात्मक ऊर्जा प्रवेश करती है। हनुमान जी के समक्ष मंगलवार के दिन पंचमुखी दीपक और अष्टगंध जलाएं तथा घर में अष्टगंध की खुशबू फैलाएं। इससे आपके घर में सकारात्मक ऊर्जा का प्रवेश होगा और घर में सुख शांति बनी रहेगी। घर में लगातार हो रहे लड़ाई झगड़े से छुटकारा पाने के लिए केसर का उपाय भी कर सकते हैं। इसके लिए एक चुटकी केसर को पानी में डालकर उस पानी से स्नान करें। केसर का दूध पीने से भी मन में शांति बनी रहती है। इसके अलावा आप कुछ आसान उपाय और भी कर सकते हैं, जैसे घर में हो रही कलह को दूर करने के लिए पोछा लगाते समय थोड़ा सा नमक मिला लें। ऐसा करने से घर में उपस्थित नकारात्मक ऊर्जा समाप्त हो जाती है और घर में हो रही कलह भी खत्म हो जाती है। जिस घर में अक्सर कलह होती है वहां हर महीने सत्यनारायण भगवान की कथा करानी चाहिए। इससे घर में सुख समृद्धि बनी रहती है। दोस्तों, इन उपायों में से आप किसी एक का नियमित रूप से अनुसरण करके देखिए, आपके घर का सारा क्लेश खत्म हो जाएगा। जानकारी पसंद आई हो तो एक लाइक जरूर करें। धन्यवाद।